नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GK tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है इंडियन पॉलिटी डिटेल सीरीज, जिसमें हम भारतीय संविधान को डिटेल में कवर कर रहे हैं, एक एक टॉपिक करके शुरुआत से एंड तक पूरे संविधान को डिटेल में एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ समझते हुए हम इस सीरीज में चले हैं। आज हमारी इस सीरीज की हम तैंतीसवीं क्लास को यहाँ पर कवर करेंगे। आज के वीडियो में हम भारत में निर्वाचन प्रणाली, निर्वाचन से जुड़े तथ्य और यहाँ की दलीय व्यवस्था के बारे में बात करेंगे, जिसमें हम इन सभी टॉपिक्स को देखेंगे बिल्कुल टू द पॉइंट नोट्स के साथ और शॉर्ट नोट्स के माध्यम से। चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहला टॉपिक है दलीय व्यवस्था। देखिए, पहले हम ओवरऑल बात कर लेते हैं। जो आधुनिक लोकतंत्र है इसमें चार प्रकार के राजनीतिक दल होते हैं। एक होते हैं प्रतिक्रियावादी दल, एक होते हैं रूढ़िवादी, उदारवादी और सुधारवादी। कई बार हो सकता है क्वेश्चन बन जाए कि इन दलों की परिभाषा बताइए, ये ऐसे क्वेश्चन आपके कथन वाले क्वेश्चंस में बनते हैं। जो प्रतिक्रियावादी दल होते हैं वैसे दल जो पुरानी सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक संस्थाओं से चिपके रहना चाहते हैं, यानी जो पिछले समय में चल रहा था, पहले जैसा सिस्टम चलता था, वो चाहते हैं वैसा ही सिस्टम आज भी चले, उनको कहा जाता है प्रतिक्रियावादी दल। रूढ़िवादी दल वो दल होते हैं जो यथा स्थिति में विश्वास करते हैं, यानी पहला जैसे चल रहा था चलने दो, लेकिन अब जो चीज है उसमें परिवर्तन ना हो, परिवर्तन के खिलाफ होते हैं, जैसी स्थिति बनी हुई है वैसी बनी रहे, इनको कहा जाता है रूढ़िवादी दल, जिन्हें ब्रिटेन में कंजर्वेटिव कहा जाता है, कंजर्वेटिव पार्टी इसी को कहते हैं, ठीक है, जो कंजर्वेटिव दल होते हैं। दूसरा है उदारवादी दल, जिसे हम लिबरल पार्टी कहते हैं। उदारवादी दल वर्तमान जो संस्थाएं हैं या व्यवस्थाएं हैं उनमें सुधार में विश्वास करते हैं, यानी ये वर्तमान की व्यवस्था को अपनाते तो हैं लेकिन उसमें लगातार सुधार की कोशिश करते हैं और इनका विश्वास है सुधार उसमें होता रहना चाहिए। और अंत में आते हैं सुधारवादी दल, जो व्यवस्था में सुधार को नहीं व्यवस्था को ही बदलने में विश्वास करते हैं। तो चार प्रकार के दल और उनकी परिभाषा को हमने यहां पर कवर किया। इन दलों को, ये जो हमने चार लोकतांत्रिक वर्तमान में जो राजनीतिक दल हैं उनको देखा, इन दलों को इनकी विचारधारा के ही आधार पर वाम दल या दक्षिणपंथी दल कहा जाता है। तीन कैटेगरी में बांटा जाता है विचारधारा के आधार पर। एक होते हैं वाम दल जिनको लेफ्ट कहते हैं, एक होते हैं दक्षिणपंथी जिनको राइट विंग कहा जाता है, और एक होते हैं केंद्रीय दल। इन चारों में जो प्रतिक्रियावादी दल होते हैं ये आपके दक्षिणपंथी कहलाते हैं और साथ में रूढ़िवादी, ये दोनों राइट विंग कहलाते हैं। जबकि जो उदारवादी होते हैं ये केंद्रीय दल कहलाते हैं, सेंट्रल विंग दल कहलाते हैं, और जो सुधारवादी होते हैं ये आपके वाम दल यानी लेफ्ट कहलाते हैं। ठीक है, चलिए ये तो थी इनकी परिभाषाएं। अब बात करते हैं दलीय व्यवस्था के बारे में। विश्व में तीन प्रकार की दलीय व्यवस्था पाई जाती है। एक है आपकी एक दलीय व्यवस्था, दूसरी है द्विदलीय व्यवस्था और बहुदलीय व्यवस्था। यहां से आपके ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं, भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था चलती है, आजादी से कुछ समय तक किस प्रकार की दलीय व्यवस्था चली और वर्तमान में किस चीज की है, वो क्वेश्चन आपके पास आता है। देखिए, एक दलीय व्यवस्था में क्या होता है, इसके अंतर्गत सत्ता पर एक दल का एका अधिकार हो जाता है और दूसरे दलों की भूमिका नगण्य हो जाती है, विपक्ष की कोई इसमें व्यवस्था नहीं होती, वो होती है एक दलीय व्यवस्था। आज़ादी के बाद कुछ समय तक, खासकर उन्नीस सौ सड़सठ तक भारत में यही व्यवस्था चली। कई सारे दल जरूर थे, लेकिन एक ही दल इतना मजबूत था कि दूसरा दल सत्ता के नजदीक भी नहीं पहुंच पाता था। ठीक है, इसीलिए शुरुआती जो भारत का लोकतंत्र है, आज़ादी के बाद का शुरुआत के दो दशक का जो प्रसिद्ध एक राजनीतिक विश्लेषक हैं जिनका नाम है रजनी कोठारी, इन्होंने भारत की जो दलीय व्यवस्था थी, शुरुआती दलीय व्यवस्था, उसे एक दलीय शासन व्यवस्था या Congress व्यवस्था कहा है। ये क्वेश्चन बनता है, किसने कहा है, आप ध्यान करेंगे रजनी कोठारी ने कहा है। ठीक है, वापस दूसरी कैटेगरी पर आते हैं, द्विदलीय व्यवस्था। दो बड़े दल इसमें रहते हैं, यानी दो दल होकर उन्हीं में सत्ता एक दूसरे के पास आती जाती रहती है। जैसे अमेरिका में है, कई सारे छोटे-छोटे दल हैं, लेकिन कभी रिपब्लिकन की PARTY की सरकार जीतती है और कभी उनमें डेमोक्रेटिक की सरकार जीतती है, तो वहां भी दो प्रमुख दल हैं। भारत में भी कुछ समय तक दो ही प्रमुख दल थे, Congress और Bjp, लेकिन अब जैसा आपने देखा पिछले दस साल को अगर छोड़ दो, उससे पहले ज्यादातर भारत में गठबंधन की ही सरकारें यहां पर चली थी। बहुदलीय व्यवस्था की बात करें, इसमें कई सारे दल होते हैं और ये मिलकर सरकार बनाते हैं, गठबंधन की सरकार बनाते हैं। तो भारत में वर्तमान में यही वाली व्यवस्था चलती है, बहुदलीय व्यवस्था। यहां पर ऐसा नहीं है कि केवल दो दल मजबूत हैं और वही चलेंगे। दो दल मजबूत हैं, लेकिन जो बाकी के दल हैं वो इतने कमजोर नहीं हैं कि उनके बिना काम हो जाएगा। ठीक है, तो भारत में अगर आपसे पूछा जाएगा दलीय व्यवस्था के बारे में किस प्रकार की है, बहुदलीय व्यवस्था। हमने साथ साथ में इनकी परिभाषाओं को देखा और पहले कैसा था अब कैसा है उसको भी कवर किया। रजनी कोठारी का यह वाला कथन आपने याद करना है, भारत की दलीय व्यवस्था को एक दलीय शासन व्यवस्था या Congress व्यवस्था कहा है। देश में वर्तमान में 2024 की अगर हम बात करें, छह राष्ट्रीय दल हैं। सीधा नंबर पूछा जाता है कितनी नेशनल पार्टीज हैं, आप कहेंगे छह। कितनी हमारे पास राज्य मान्यता प्राप्त दल हैं, यानी राज्य स्तरीय पार्टियां। राज्य स्तरीय पार्टियों को क्षेत्रीय दल भी कहते हैं। तो राष्ट्रीय दल छह हैं और क्षेत्रीय दल आपके सत्तावन हैं। ठीक है, 2024 लेटेस्ट डेटा की हम बात कर रहे हैं। ठीक है, टोटल मान्यता प्राप्त, गैर मान्यता प्राप्त पंजीकृत दल कितने हैं, इनकी संख्या है दो हजार सात सौ चौंसठ। देखिए, कोई भी जब अपनी कोई PARTY को बनाता है तो भारत में है Election commision of india, इसके पास जाएगा और यहां पर अपनी PARTY को रजिस्टर करेगा, पंजीकृत करेगा। तो भारत में पंजीकृत कितनी पार्टियां होती हैं? सब यही होती हैं इलेक्शन कमीशन में, और उन पार्टियों को फिर इलेक्शन कमीशन मान्यता देता है। कुछ को नेशनल PARTY का, कुछ को क्षेत्रीय दलों का, जो बाकी रह जाती हैं वो गैर मान्यता प्राप्त होती हैं लेकिन पंजीकृत होती हैं, रजिस्टर्ड हैं लेकिन ना वो राज्य दल हैं ना राष्ट्रीय दल हैं। तो ऐसे दल कितने हैं? दो हज़ार सात सौ चौंसठ। ठीक है, अब बात करेंगे राजनीतिक दलों को मान्यता को लेकर के। राजनीतिक दलों को मान्यता निर्वाचन आयोग के द्वारा दिया जाता है। निर्वाचन आयोग दलों को पंजीकृत करता है और फिर उनके प्रदर्शन के आधार पर उन्हें राज्य या राष्ट्रीय दल की मान्यता देता है। अन्य दल केवल पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त दल होते हैं, यानी वो रजिस्टर्ड हैं लेकिन उन्हें किसी भी प्रकार की मान्यता नहीं है, ना वो नेशनल PARTY है ना स्टेट PARTY है। ठीक है, अब इसमें फर्क क्या होता है? कोई PARTY जब नेशनल PARTY या मान्यता प्राप्त PARTY बन जाती है उसमें क्या फायदा होता है, क्या उनको अतिरिक्त लाभ मिलता है, ये क्वेश्चन बन जाता है। देखिए, जो मान्यता प्राप्त दल होते हैं इनको लोकसभा या विधानसभा चुनाव नामांकन के लिए केवल एक प्रस्तावक की आवश्यकता होती है, जबकि गैर मान्यता प्राप्त दलों को उस क्षेत्र के दस पंजीकृत मतदाता के हस्ताक्षर प्रस्तावक के रूप में होने चाहिए। यानी मान लीजिए आप विधानसभा या लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं तो आपके फॉर्म के ऊपर जो आप अपना नामांकन दाखिल करेंगे तो एक व्यक्ति एक प्रस्तावक के उस पर हस्ताक्षर होने चाहिए। अगर आप किसी मान्यता प्राप्त दल से चुनाव लड़ रहे हैं तो किसी एक व्यक्ति के अगर आप साइन करा लेंगे तो आप चुनाव में खड़े हो सकते हैं। लेकिन अगर आप किसी PARTY के नहीं हैं, ना आप मान्यता प्राप्त हैं, केवल पंजीकृत दल हैं, तो आपको कम से कम दस प्रस्तावक वहां पर चाहिए। क्वेश्चन बन जाएगा, नामांकन में कितने प्रस्तावकों की आवश्यकता होती है, तो मान्यता प्राप्त वालों के लिए एक, गैर मान्यता प्राप्त वालों के लिए दस। इसके अलावा दूसरा जो लाभ मिलता है, मान्यता प्राप्त दलों को चालीस स्टार प्रचारक रखने की अनुमति होती है, जबकि गैर मान्यता वाले केवल बीस स्टार प्रचारक रख सकते हैं। ठीक है, अब इनको मान्यता हमने देख ली कौन देता है और इनको मान्यता मिलने के बाद क्या मिलता है। अब मान्यता मिलने के लिए क्या-क्या कंडीशन है, ये कंडीशनें बहुत बार आती हैं, एक-एक को समझते हुए चलेंगे। देखिए, पहली कंडीशन है राष्ट्रीय दलों के रूप में मान्यता के लिए दशाएं, यानी नेशनल PARTY अगर आपको बनना है तो क्या-क्या आपको क्वालिफाई करना होगा। पहला बिंदु, लोकसभा या विधानसभा के आम चुनाव में चार या अधिक राज्यों में वैध मतों का छह प्रतिशत मत प्राप्त करना होगा।
या किसी राज्य या राज्यों में लोकसभा में चार सीटें जीतनी होंगी। ये दोनों काम आपको करने होंगे। लोकसभा में चार राज्यों के अंदर या चार से ज्यादा राज्यों के अंदर आपको छह परसेंट वोट प्राप्त होने चाहिए और इनके साथ-साथ किसी एक ही राज्य से आप जीत जाइए या अलग-अलग राज्यों से टोटल चार लोकसभा की सीट आपको जीतनी होंगी। अगर आपने ये कंडीशन पूरी कर दी तो आपको नेशनल PARTY का दर्जा मिल जाएगा। अगर ये नहीं कर पाते हैं तो दूसरी कंडीशन है, यदि वह लोकसभा में दो परसेंट स्थान जीतता है और ये सदस्य तीन अलग-अलग चुनाव राज्यों से जीतते हैं। दूसरी कंडीशन है कि लोकसभा में आपको दो परसेंट सीटें जीतनी होंगी। जैसे भारत में लोकसभा की 543 सीटें हैं तो 543 सीटों का दो परसेंट कितना हो जाएगा? लगभग ग्यारह परसेंट के करीब, दस दशमलव छियासी परसेंट। तो आप दस मान लीजिए, तो आपको दस सीटें जीतनी होंगी और ये दस सीटें आपकी तीन अलग-अलग राज्यों से आनी चाहिए। तो अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आपको नेशनल PARTY मान लिया जाएगा। दो परसेंट सीटें जीत जाइए और वो दो सीटें, दो परसेंट सीटें तीन राज्यों से आनी चाहिए, ठीक है। तो ये ऐसा नहीं है कि आपको ये भी पूरा करना है, ये भी पूरा करना है, ये भी नहीं, इनमें से केवल एक को पूरा करना है, ठीक है। तो पहले हमने पहला वाला बिंदु समझा कि आप चार या चार से ज्यादा राज्यों में छह परसेंट वोट ले आइए, टोटल चार लोकसभा की सीटें जीत जाइए। ये नहीं हो रहा है तो लोकसभा की आपको दस से ग्यारह सीटें जीतनी है तीन अलग-अलग राज्यों से, तो भी आपको दर्जा मिल जाएगा। ये भी नहीं हो रहा है तो एक और कंडीशन है, यदि कोई दल कम से कम चार राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त कर लेता है तो वो अपने आप नेशनल PARTY बन जाता है। हाल ही में आपने देखा आम आदमी PARTY को नेशनल PARTY का दर्जा दिया गया था पिछले साल, उन्हें इसी कंडीशन के आधार पर दिया गया था। आम आदमी PARTY दिल्ली, पंजाब, गोवा और उसके बाद गुजरात के चुनाव में उनको वोट मिले और वो राज्य PARTY वहां पर बनी, उसके बाद उनको नेशनल PARTY का दर्जा दे दिया गया, ठीक है। तो कितने राज्यों में राज्य स्तरीय दर्जा प्राप्त होना चाहिए? चार राज्यों में कम से कम, ठीक है। अभी हम राज्य स्तरीय दलों के लिए भी मान्यताएं देखेंगे क्या-क्या होनी चाहिए। तो ये तीन कंडीशन है, मैंने आपको सिंपल और सरल भाषा में समझाने का प्रयास किया। उम्मीद है आपको ये अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। इन क्राइटेरियाज को अच्छे से याद करना, बहुत बार इनको लेकर सवाल बनता है। वर्तमान में भारत में जैसे मैंने कहा छह नेशनल पार्टीज हैं, इनके सिंबल पूछ लेता है। तो नेशनल पार्टीज और उनके चुनाव चिन्ह। सबसे पहले है Congress, इसका जो सिंबल है हाथ का पंजा है। दूसरी है Bjp, इसका जो सिंबल है वो कमल का फूल है। तीसरी है सीपीआई एम। देखिए भारत में दो सीपीआई हैं, एक सीपीआई और एक है सीपीआई एम, मार्क्सवादी सीपीएम जिसको कहा जाता है। भारत में वर्तमान में मार्क्सवादी जो सीपीएम है वो राष्ट्रीय दल है, सीपीआई का राष्ट्रीय दल का दर्जा हटा दिया गया है, ठीक है। तीन दलों का राष्ट्रीय PARTY का दर्जा हटाया गया था जब आम आदमी PARTY को दिया गया था। कौन-कौन सी वो तीन पार्टियां थी? एक थी आपकी टीएमसी, एक थी महाराष्ट्र की एनसीपी और एक आपकी सीपीआई, ठीक है।
तो सीपीआई नहीं है, सीपीआईएम अभी भी नेशनल PARTY है। इसका जो चुनाव चिन्ह है हथौड़ा, हंसिया और तारा है। इसके अलावा बीएसपी है, बहुजन समाज PARTY, इसका हाथी है। एनपीपी है, इसका पुस्तक है, और एक है आपकी आम आदमी PARTY जिसका झाड़ू है। तो ये है भारत की नेशनल पार्टीज और उनके सिंबल। अब बात करेंगे राज्य स्तरीय दलों की मान्यता के लिए दशाएं। इनको जैसा मैंने कहा क्षेत्रीय दल भी कहते हैं। अब आपको राज्य PARTY का दर्जा कैसे मिलेगा, देखिए। पहली कंडीशन, राज्य की विधानसभा के आम चुनाव में वैध मतों का 6% आपने प्राप्त किया हो और दो विधानसभा की सीटें आपने जीत ली हो। 6% वोट और दो सीटें दोनों पूरे होने चाहिए। एक लाइन में जो है वो पूरा होना चाहिए, बाकी अथवा में आते हैं कि ये नहीं तो ये, ठीक है। तो 6% वोट ले लीजिए और दो विधानसभा की सीटें। ये नहीं हो पा रहा है तो राज्य में लोकसभा के चुनाव में 6% वोट और वहां से कम से कम एक लोकसभा की सीट आप जीत जाइए, उस राज्य में आप राज्य स्तरीय दल का दर्जा प्राप्त कर लेंगे। तीसरी कंडीशन, राज्य के विधानसभा सीटों की कुल संख्या का 3% सीटें और कम से कम 3 सीटें, जो भी ज्यादा हो, या तो टोटल जो आपकी विधानसभा है उसमें 3% सीटों को जीत जाइए या फिर कम से कम 3 ही सीटों को जीत जाइए तो आपको राज्य दल का दर्जा मिल जाएगा। अगला, लोकसभा चुनाव में उस राज्य से प्रत्येक 25 सीटों पर दल का कम से कम एक सदस्य चुना गया हो, यानी उन उस राज्य के अंदर, उस पर्टिकुलर राज्य के अंदर लोकसभा की हर 25 सीटों पर उसे कम से कम एक लोकसभा की अगर वो सीट भी जीत जाता है तो उसको वहां पर राज्य स्तरीय दल का दर्जा मिल जाएगा। लोकसभा के लिए हुए आम चुनाव में या विधानसभा के चुनाव में टोटल वोट का 8% अगर वो जीत जाता है तो भी उसे राज्य स्तर का दर्जा मिल जाएगा। इस वाली शर्त को 2011 में जोड़ा गया था। यानी सिंपल भाषा में अगर आपको चार अलग-अलग राज्यों में 8-8% वोट मिल जाते हैं, भले ही आप सीट ना जीतें तो भी आप राज्य स्तरीय दल हो जाएंगे, ठीक है। प्रमुख राज्यों के दल कौन-कौन से हैं उनके देख लेते हैं और वो किस राज्य से संबंधित हैं। क्वेश्चन आता है कि आपको एक PARTY का नाम दे देगा और कहेगा ये किस राज्य का क्षेत्रीय दल है। जैसे शिरोमणि अकाली दल है, नाम से बता देंगे पंजाब की PARTY है। डीएमके, एआईडीएमके ये दोनों तमिलनाडु की पार्टियां हैं। शिवसेना महाराष्ट्र की PARTY है। तेलुगु देशम PARTY जिसे हम टीडीपी कहते हैं और वाईएसआर Congress PARTY, वाईएसआर जिसको कहते हैं, ये दोनों आंध्र की PARTY हैं, ठीक है। टीडीपी जैसे तेलंगाना में भी एक्टिव है, लेकिन ज्यादा जो यहां मानी जाती है वो आंध्र की PARTY मानी जाती है, ठीक है। बीआरएस की बात करें, पहले इसका नाम टीआरएस था, तेलंगाना राष्ट्र समिति, अब इसका नाम क्या हो गया है, बीआरएस, भारत राष्ट्र समिति और एआईएमआईएम दोनों तेलंगाना की पार्टियां हैं। एआईयूडीएफ की बात करें, काफी ज्यादा चर्चा में रहती है, असम का एक क्षेत्रीय दल है। आरजेडी, जेडीयू, एलजेपी तीनों बिहार की पार्टियां हैं। आईएनएलडी इंडियन नेशनल लोकदल हरियाणा की PARTY है, एनसी नेशनल कॉन्फ्रेंस पीडीपी दोनों जम्मू कश्मीर की PARTY है, आजसू जेएमएम ये झारखंड की पार्टियां हैं, जीडीएस कर्नाटक की है, बीजेडी उड़ीसा की है, एसपी आरएलडी ये दोनों उत्तर प्रदेश के क्षेत्रीय दल हैं। ठीक है, इनके चुनाव चिन्ह उतने ज्यादा नहीं पूछे जाते हैं, केवल पूछा जाता है ये किस राज्य की पार्टियां हैं। ठीक है, तो हमने नेशनल पार्टीज के लिए क्या-क्या क्राइटेरिया है, क्षेत्रीय पार्टियों के लिए क्या-क्या है, प्रमुख क्षेत्रीय PARTY उनके राज्य, नेशनल PARTY उनके सिंबल, उनको कवर किया। अब बात करेंगे अगले टॉपिक दल बदल कानून के बारे में। देखिए, बावनवें संशोधन उन्नीस सौ पिचासी के द्वारा संविधान में दसवीं अनुसूची जोड़ी गई और यह अनुसूची दल बदल से संबंधित थी। ठीक है, राजनीतिक दलों के सदस्य के लिए अयोग्यता, यानी अगर आप अपना दल परिवर्तित करते हैं तो आपकी सदस्यता कैसे कैसे जा सकती है, वो सब बताया गया है दसवीं अनुसूची में, जो कि उन्नीस सौ पिचासी में जोड़ी गई बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा, और इसमें ही दल बदल से संबंधित नियम है। ठीक है, तो कैसे कैसे जा सकती है सदस्यता, देखिए, यदि कोई सदस्य स्वेच्छा से दल की सदस्यता छोड़ दे, जैसे कोई किसी PARTY से चुनाव लड़ गया और फिर वह अपनी PARTY से इस्तीफा दे देता है, खुद दे देता है, तो उसका योग्यता चली जाएगी। ठीक है, जो वो सदस्य बना होगा सदन का, चाहे विधायक हो या सांसद हो, वो चली जाएगी। दूसरा, सदन में अपने राजनीतिक दल के विपरीत मत देता है या मतदान में अनुपस्थित रहता है और राजनीतिक दल से पंद्रह दिनों के भीतर क्षमा नहीं पाता है। यानी PARTY ने कहा था कि आपने इसको वोट करना है राज्यसभा के चुनाव में या विधान परिषद के चुनाव में या किसी विधेयक के ऊपर लोकसभा या विधानसभा में, और उसने उसके विपरीत वोट कर दिया तो भी उसकी सदस्यता चली जाएगी, या फिर वो वोट देने ही नहीं आया तो भी सदस्यता चली जाएगी। ये दोनों कंडीशन अगर वो करता है कि वोट उसने PARTY के खिलाफ कर दिया या वोट देने ही नहीं आया, मान लीजिए कोई मजबूरी रही हो, वोट देने नहीं पहुंच पाया हो, PARTY अगर उसे पंद्रह दिन के अंदर माफ कर देती है तो फिर उसकी सदस्यता नहीं जाएगी, लेकिन अगर उसे पंद्रह दिन के भीतर माफी नहीं मिली तो उसकी सदस्यता चली जाएगी। ठीक है, निर्दलीय सदस्यों के लिए भी इसमें नियम है, कोई निर्दलीय सदस्य किसी सदन की सदस्यता के लिए अयोग्य माना जाएगा यदि उस चुनाव के बाद वो किसी राजनीतिक दल की सदस्यता धारण कर लेता है। देखिए, कोई निर्दलीय है और वो चुनाव जीत गया, अब वो विधानसभा या लोकसभा में पहुंचा और वहां पहुंचकर वो किसी PARTY को ज्वाइन कर लेता है तो उसकी सदस्यता चली जाएगी। निर्दलीय है तो पांच साल निर्दलीय ही रहना पड़ेगा। ठीक है, इसमें कुछ अपवाद हैं। क्वेश्चन आता है कि कितने सदस्य अगर PARTY से अलग होते हैं तब दल बदल कानून लागू नहीं होता। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए, किसी दल के दो तिहाई सदस्य सदन में अगर एक नए दल का गठन कर लेते हैं तो फिर उनकी सदस्यता नहीं जाएगी।
जो बावनवां संविधान संशोधन हुआ था 1985 में, दो संविधान संशोधनों को याद कर लीजिए, उन्नीस सौ पिचासी का बावनवां और 2003 का इक्यानवां संविधान संशोधन। देखिए 1985 में क्या व्यवस्था करी गई कि अगर किसी PARTY के एक तिहाई सदस्य, मान लीजिए किसी PARTY के पास 20 विधायक थे, तो 20 विधायक का एक तिहाई कितना हुआ, लगभग आपका 6 विधायक हो गया। किसी PARTY के अगर 6 विधायक एक साथ चले जाते हैं, टूट जाते हैं, अपना अलग दल बना लेते हैं, तो फिर उन 6 की सदस्यता नहीं जाएगी क्योंकि एक तिहाई सदस्य यहां से गए हैं। इक्यानवां जो संविधान संशोधन हुआ 2003 में, उसके तहत इस एक तिहाई को हटाकर दो तिहाई कर दिया गया। अब दो तिहाई सदस्य अगर अलग होंगे तो ही उन पर दल बदल कानून नहीं लगेगा। दो तिहाई से कम जाते हैं तो सारे के सारे डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, सबकी सदस्यता चली जाएगी। और ये व्यवस्था कब करी गई दो तिहाई वाली? शुरुआत में एक तिहाई था, नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट जो हुआ 2003 में, ये वही वाला अमेंडमेंट है, संविधान संशोधन है, जिसके तहत मंत्रिपरिषद का, चाहे वो राज्यों में या केंद्र में, उसका आकार 15% निर्धारित किया गया था इसी संशोधन के तहत। हमारी जो ये संविधान वाली सीरीज है, इसके बाद आपकी दो ही क्लासेस बचती हैं। एक में हम प्रमुख संविधान संशोधनों की बात करेंगे और फिर एक वीडियो में प्रमुख संवैधानिक अनुच्छेदों की बात करेंगे, उसमें भी हम इसको डिटेल में देखेंगे। फिलहाल यहां पर सिर्फ दो पॉइंट इस संशोधन को लेकर याद करें। दल बदल कानून में संशोधन किया गया, दो तिहाई उसे किया गया और मंत्रिपरिषद का आकार सीमित किया गया। अगला टॉपिक है प्रमुख राजनीतिक दलों का गठन। कुछ इंपॉर्टेंट पार्टियां हैं जिनका गठन कब हुआ वो क्वेश्चन आता है। सबसे पुरानी PARTY है Congress, 1885 में बनी। शिरोमणि अकाली दल यह 1920 में बना। भारतीय कम्युनिस्ट PARTY 1925 की इसकी स्थापना मानी जाती है। कुछ जगहों पर 1920 भी है, लेकिन ज्यादातर आप 25 को याद करें। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस, जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है वहां की, वो बनी थी 1939 में। डीएमके 1949 में बनी और एआईडीएमके 1972 में बनी। दोनों को एक साथ याद कर लीजिए क्योंकि दोनों एक ही राज्य की पार्टियां हैं। मार्क्सवादी भारतीय कम्युनिस्ट PARTY, जो माकपा है, वर्तमान में नेशनल PARTY है, ये 1964 में बनी थी। शिवसेना 1966 में बनी थी। झारखंड मुक्ति मोर्चा जेएमएम कब बनी है? 1972 में। एआईडीएमके हमने देख ली 1972। भारतीय जनता PARTY Bjp 1980 में बनी। जनसंघ बन गया था उन्नीस सौ इक्यावन में, लेकिन उनको हम देख रहे हैं जो वर्तमान के दल हैं, ठीक है। तो Bjp 1980 में बनी, टीडीपी उन्नीस सौ बयासी में बनी, बीएसपी की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई, समाजवादी PARTY उन्नीस सौ बयानवे में बनी, आरएलडी जो राष्ट्रीय लोक दल है यूपी की PARTY है उन्नीस सौ छियानवे में बनी, आरजेडी बिहार की उन्नीस सौ सत्तानवे में बनी, आरजेडी के साथ ही बनी थी बीजेडी, ये भी उन्नीस सौ सत्तानवे में बनी।
टीएमसी, टीएमसी को ऑल इंडिया तृणमूल Congress भी कहा जाता है, तो एआईटीसी भी इसको लिखा जाता है, ठीक है। टीएमसी इसको याद करेंगे, उन्नीस सौ अट्ठानवे में बनी। आपसे एक एग्जाम में पूछा गया था एनसीपी की स्थापना 1999 में हुई। जो जेडीयू है बिहार की, ये बनी थी 1999 में। टीआरएस जो अब बीआरएस है 2001 में बनी। एमएनएस महाराष्ट्र की राज ठाकरे की PARTY 2006 में बनी और आम आदमी PARTY जो सबसे नई प्रमुख PARTY है, इसके बाद भी कई पार्टियां बनी लेकिन वो उतनी प्रमुख नहीं है, आम आदमी PARTY 2012 में बनी। ये कुछ राजनीतिक प्रमुख दल जिनकी हमने स्थापना को देखा, यहां से भी क्वेश्चन बनते हैं। अगला है भारत में निर्वाचन प्रणाली। भारतीय निर्वाचन के संबंध में मुख्यतः दो प्रकार की पद्धतियां अपनाई जाती हैं। भारत में दो प्रकार के निर्वाचन सिस्टम है, एक है first past the post system, दूसरा है आनुपातिक प्रतिनिधित्व सिस्टम। जो लोकसभा के चुनाव होते हैं, विधानसभा के चुनाव होते हैं, ऐसे चुनाव जहां पर डायरेक्ट जनता वोट करती है मैक्सिमम, वहां पर first past the post system वहां पर होता है, यानी जिसको ज्यादा वोट मिल गए वो जीत जाता है। और राज्यसभा के चुनाव में, विधान परिषद के चुनाव में, राष्ट्रपति के चुनाव में, उपराष्ट्रपति के चुनाव में अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली का इस्तेमाल होता है। तो कौन-कौन से सिस्टम है और किन-किन चुनाव में लगते हैं वो हमने देखा। अब इनको थोड़ा डिटेल में जानते हैं। जो first past the post system है, यह सिस्टम लोकसभा और विधानसभा चुनाव में अपनाया जाता है और लगभग सब उन चुनाव में होता है जहां पर डायरेक्ट जनता वोट करती है। इसके अंतर्गत देश को जनसंख्या के आधार पर चुनाव क्षेत्र में बांटकर उन क्षेत्र के मतदाता के द्वारा उम्मीदवार का चयन किया जाता है। इसमें जिसे सर्वाधिक मत मिलते हैं, वोट मिलते हैं, वो जीत जाता है। ऐसा कोई सिस्टम नहीं है कि 50% से ज्यादा जिसको मिलेंगे वही जीतेगा, जिसको भी ज्यादा मिल गए वो इसमें विजयी प्राप्त हो जाता है, ठीक है। दूसरा सिस्टम है अनुपातिक प्रतिनिधित्व। भारत में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, विधान परिषद, इनके सदस्यों का निर्वाचन में इसका इस्तेमाल होता है। इसमें जनता वोट नहीं करती है, निर्वाचक मंडल वोट यहां पर करता है। जो निर्वाचक मंडल होता है उसके द्वारा निर्वाचन होता है। इसमें सदस्यों के मत का मूल्य एक विधि के द्वारा निर्धारित कर लिया जाता है कि उत्तराखंड के विधायकों का वोट कितना होगा, उसकी वैल्यू कितनी होगी राष्ट्रपति के चुनाव में, सांसदों की कितनी होगी, यूपी के विधायकों की कितनी होगी। ऐसे वोट की वैल्यू निकाल दी जाती है एक विधायक की, एक सांसद की, और फिर वो लोग जाकर वोट करते हैं, वरीयता क्रम में करते हैं। जैसे हम जब लोकसभा या विधानसभा में वोट करते हैं तो जो हमें पसंद है हम सीधा जाकर उसके नाम का बटन दबाते हैं, लेकिन राज्यसभा या विधान परिषद के चुनाव में वरीयता क्रम दिया जाता है कि आपकी पहली पसंद यह है, दूसरी पसंद यह है, तीसरी पसंद यह है, इस तरीके से उसको कहा जाता है अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली। एकल संक्रमणीय का हम इस्तेमाल इसमें करते हैं, ठीक है।
इसके तहत प्रत्येक मतदाता वरीयता निर्धारित करता है, जैसा मैंने आपको कहा। अगला टॉपिक है हमारा चुनाव के प्रकार। तो हमने दलीय व्यवस्था को देख लिया, प्रमुख राष्ट्रीय दल, राज्य दलों को देख लिया, उनके गठन को देख लिया, मान्यताएं उनको कैसे मिलती हैं उसको देख लिया। अब चुनाव के प्रकारों की बात करते हैं। मुख्यतः तीन प्रकार के चुनाव होते हैं। एक होते हैं आम चुनाव, एक होते हैं मध्य अवधि चुनाव और एक होते हैं उपचुनाव। आम चुनाव क्या हो गए? संसद और विधानसभा के हर पांच साल में जो चुनाव होते हैं उन्हें आम चुनाव कहा जाता है। जैसे देश में जैसे देश में हर पांच साल के बाद लोकसभा के चुनाव होंगे तो उनको आम चुनाव कहा जाएगा। किसी भी राज्य के अंदर विधानसभा के हर पांच साल में चुनाव होंगे तो वो उस राज्य के आम चुनाव हैं, ठीक है। दूसरे होते हैं मध्य अवधि चुनाव। सिंपल सी इनकी डेफिनेशन है, आसानी से आप कर जाएंगे, लेकिन कई बार आपको परिभाषा ही एग्जाम में दे देता है। मध्य अवधि चुनाव, अगर संसद या विधानसभा पांच साल पूरा करने से पहले ही विघटित हो जाती है, भंग हो जाती है, तब जो चुनाव होंगे पांच साल की अवधि से पहले उसको मध्य अवधि चुनाव कहा जाता है। और तीसरा है उपचुनाव। अगर कोई सांसद सदस्य या विधानमंडल के सदस्य किसकी मृत्यु हो जाती है या वो इस्तीफा दे देता है या अयोग्य हो जाता है, उसके कारण केवल उस सीट पर जो चुनाव कराया जाएगा उसे कहते हैं उपचुनाव, ठीक है। तो तीनों परिभाषा सिंपल है, बेसिक है, लेकिन इंपॉर्टेंट है। चुनाव प्रक्रिया की बात करते हैं। चुनाव का समय, जैसे मैंने कहा हर पांच साल में चुनाव होगा, तो लोकसभा और हर राज्य की विधानसभा के हर पांच साल में चुनाव होते हैं। सिंपल सी बात है। चुनाव का कार्यक्रम, चुनाव कब होने चाहिए? देखिए, संविधान में उल्लेख किया गया है कि भंग लोकसभा और इसको राज्यों के संदर्भ में विधानसभा कर लेना, भंग लोकसभा या विधानसभा के आखिरी सत्र और नई लोकसभा के गठन के बीच छह महीने से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। यानी जो पुरानी लोकसभा है उसका जो आखिरी सत्र था उसमें और नई लोकसभा बनने के बीच में छह महीने से अंतर नहीं होना चाहिए। जैसे ही आखिरी सत्र हुआ खत्म, छह महीने के अंदर अंदर या उससे पहले नई लोकसभा बन जानी चाहिए, ठीक है। चुनाव प्रचार की बात करें, इसको लेकर बहुत प्रश्न बनते हैं। देखिए, जब चुनाव की घोषणा करता है चुनाव आयोग, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, वहां पर आकर चुनाव की घोषणा कर दी जाती है और उसी दिन ये डिसाइड कर दिया जाता है या ये घोषित कर दिया जाता है कि इस दिन चुनाव की अधिसूचना जारी होगी, यानी नोटिफिकेशन निकाला जाएगा। जैसे ही नोटिफिकेशन निकाला जाता है उसमें सारी डेट्स को तरीके से बताया गया होता है कि किस तारीख से नामांकन दाखिल होगा। तो नामांकन दाखिल करने के लिए एक हफ्ते का समय दिया जाता है। वैध नामांकन वाले उम्मीदवार नामांकन पत्र जांच के दो दिन के अंदर अपना नामांकन वापस ले सकते हैं। जब कोई व्यक्ति नामांकन कर लेता है, सात दिन पूरे हो गए, सात दिन के बाद जो चुनाव आयोग होते हैं उसके जो अधिकारी होते हैं वो पाएंगे, देखेंगे कि कितने हमारे पास वैलिड नामांकन आए हैं। एक बार वो बता दें कि ये वैलिड नामांकन हमारे पास इतने आए हैं, फिर दो दिन का टाइम दिया जाता है वापस करने के लिए अपना नाम अगर कोई वापस लेना चाहता है। ये छोटी-छोटी बारीकी जानकारी है, लेकिन क्वेश्चन बन जाते हैं।
औपचारिक चुनाव प्रचार उम्मीदवारों की सूची के प्रकाशन से मतदान समाप्त होने के 48 घंटे पहले कम से कम दो हफ्ते चलता है। यानी नामांकन करने की जो अंतिम तिथि थी वो खत्म हो गई है, नामांकन वापस लेने की तिथि भी खत्म हो गई है और तिथि खत्म होते ही चुनाव प्रचार की प्रक्रिया शुरू हो जाती है और चुनाव प्रचार के लिए आपको दिए जाते हैं दो हफ्ते। दो हफ्ते बाद वोटिंग हो जाएगी। प्रचार कब थमता है? प्रचार थमता है वोटिंग खत्म होने से 48 घंटा पहले। अब 48 घंटा पहले यानी मान लीजिए 20 तारीख को चुनाव शुरू होगा, 20 तारीख को आपके इलेक्शंस होने हैं, वोटिंग होनी है, तो सुबह सात बजे से वोटिंग शुरू हो जाएगी और शाम को पाँच बजे तक चलेगी, ऐसा मान लीजिए। तो वोटिंग खत्म हो रही है शाम को पाँच बजे बीस तारीख को। इससे 48 घंटा पहले चले जाइए, 18 तारीख की शाम को पाँच बजे प्रचार बंद हो जाएगा। ये क्वेश्चन ऐसे आता है, आपको कंफ्यूज करता है कि प्रचार कब बंद होता है। वोटिंग शुरू होने के 48 घंटा पहले, वोटिंग शुरू होने के 24 घंटा पहले, वोटिंग शुरू होने के 36 घंटा पहले, इस तरीके से। तो सिंपल से आपने इस वाले मेथड को याद करना है कि वोटिंग खत्म होने से 48 घंटा पहले प्रचार रुक जाता है। 20 तारीख को वोटिंग थी, 5 बजे शाम को खत्म होती, तो प्रचार रुक गया 18 तारीख की 5 बजे। ठीक है, कितने हफ्ते का समय मिलता है प्रचार के लिए? दो हफ्ता। मतदान प्रक्रिया की बात करें, इसको लेकर भी छोटे-छोटे बेसिक पॉइंट हैं। जैसे निर्वाचन आयोग ये प्रयास करता है कि प्रत्येक मतदाता से मतदान केंद्र दो किलोमीटर से अधिक ना हो। क्वेश्चन आ जाएगा इनमें से कौन सा कथन सत्य है। तो वोटिंग जो इलेक्शन कमीशन होता है वो ये सुनिश्चित करने का कोशिश करता है, प्रयास करता है हर मतदाता कम से कम दो किलोमीटर के दायरे में ही उसका वोटिंग केंद्र होना चाहिए। ठीक है, यह भी सुनिश्चित करने का प्रयास किया जाता है कि एक मतदान केंद्र में कम से कम 1500 से ज्यादा मतदान मतदाता ना हो, यानी 1500 के आसपास का ही आंकड़ा होता है। कई बार 1500 से थोड़ा सा ज्यादा होता है, कई बार 1500 से कम होता है। तो नॉर्मल नंबर कितना है, क्वेश्चन पूछ लेगा, एक मतदान केंद्र में आमतौर पर कितने मतदाता होते हैं? 1500 के आसपास। ठीक है, और दो मतदान केंद्रों में आमतौर पर कितनी दूरी होती है? दो किलोमीटर। ठीक है, मतदान का अधिकार कानूनी अधिकार है, न कि मौलिक अधिकार। क्वेश्चन आता है वोटिंग का जो राइट है हमारा किस प्रकार का अधिकार है, क्या ये कानूनी अधिकार है या मौलिक अधिकार है? तो यहाँ एक कानूनी अधिकार है, न कि मौलिक अधिकार। ठीक है, संवैधानिक उपबंध की बात करें, संविधान के भाग 15 में आर्टिकल 324 से तीन सौ उनतीस तक निर्वाचन से संबंधित उपबंधों का उल्लेख किया गया है, यानी आर्टिकल 324 से तीन सौ उनतीस तक और भाग 15 में इलेक्शन कमीशन का उल्लेख है जो पूरे इलेक्शंस को कंडक्ट करता है। अनुच्छेद 324 देश में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनावों के लिए चुनाव आयोग की व्यवस्था करता है। चुनाव आयोग का गठन किस आर्टिकल के तहत है? 324।
निर्वाचन आयोग मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य आयुक्तों से मिलकर बना होता है। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा करी जाती है, ठीक है। निर्वाचन आयोग के बारे में और ज़्यादा जानकारी हमने एक वीडियो कवर किया था कुछ दिन पहले ही, भारत के संवैधानिक संस्थाएं, उसमें आप इनको डिटेल में कवर कर सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ इतना याद कर लीजिए कौन से भाग में, कौन से आर्टिकल में इसका उल्लेख है, ठीक है। अब बात करेंगे अब तक हुए लोकसभा चुनाव और उसमें कितनी महिलाएं जीती। ये क्वेश्चन बनता रहता है कि किस लोकसभा में, कौन सी लोकसभा में महिलाओं की संख्या सबसे ज़्यादा रही, कौन सी लोकसभा में महिलाओं की संख्या सबसे कम रही। देखिए यहाँ हमने क्रम लिखा है कि पहली लोकसभा, दूसरी लोकसभा, तीसरी लोकसभा, चौथी लोकसभा, इस तरीके से। यह है किस वर्ष लोकसभा के चुनाव हुए और यह है कितनी महिलाएं वहां पर जीती, ठीक है। तो पहली लोकसभा के चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुए, बाईस महिलाएं जीती। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहला चुनाव था। दूसरी लोकसभा के उन्नीस सौ सत्तावन में सत्ताईस महिलाएं जीती, उन्नीस सौ बासठ में चौंतीस महिलाएं, सड़सठ में इकतीस, इकहत्तर में बाईस, सतहत्तर में उन्नीस। सबसे कम महिलाएं छठी लोकसभा में जीती थी। इस वाले को आपने याद करना है, अभी तक आपको मेनली ये दो याद करने हैं, ठीक है। क्रम लगाने को तो अभी तक नहीं आया है, तो फिलहाल आप केवल इन दो को ज़्यादा याद करेंगे। सबसे पहले वाले में कितनी महिलाएं थी और सबसे कम किस वाले में थी। इसी प्रकार आप पूरे टेबल को कवर करेंगे। सबसे ज़्यादा महिलाएं दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में जीती थी, अठहत्तर महिलाएं। और वर्तमान में आप जानते हैं चौबीस के चुनाव चल रहे हैं। दो हज़ार चौबीस में जो लोकसभा के चुनाव होंगे, जो लोकसभा गठित होगी, वो हमारी अट्ठारहवीं लोकसभा होगी, ठीक है। अब बात करते हैं चुनाव सुधार से संबंधित महत्वपूर्ण समितियों के बारे में। इनके वर्ष पूछे जाते हैं और कौन सी समिति पर्टिकुलरली किसके लिए बनाई गई थी। सभी चुनाव सुधार के लिए थी, लेकिन कुछ विशेष समितियां भी हैं जो पर्टिकुलरली किसी चीज के लिए बनाई गई, उसको भी पूछा जाता है। देखिए, पहली इंपॉर्टेंट समिति है तारकुंडे समिति, उन्नीस सौ चौहत्तर में बनी। ये आपके सिंपल चुनाव सुधार के लिए थी, ठीक है। इसका गठन कहा जाता है जेपी नारायण के द्वारा, जो जयप्रकाश नारायण थे, जब उन्होंने उन्नीस सौ चौहत्तर में इंदिरा गांधी के विरुद्ध संपूर्ण क्रांति का नारा दिया, संपूर्ण क्रांति आंदोलन चलाया, उनके द्वारा ये कमेटी बनाई गई थी तारकुंडे समिति उन्नीस सौ चौहत्तर चुनाव सुधार के लिए। दूसरी समिति है दिनेश गोस्वामी समिति, ये उन्नीस सौ नब्बे में बनी और ये भी किसी खास बिंदु के लिए नहीं थी, ये भी आपके नॉर्मल चुनाव सुधार के लिए थी। ये क्वेश्चन बनता है, दिनेश गोस्वामी समिति किससे संबंधित है, तारकुंडे समिति किससे संबंधित है। जो अगली इंपॉर्टेंट समिति है वो पर्टिकुलर बनी थी अपराध और राजनीति के बीच साठगांठ की जांच के लिए, और इस समिति का नाम था वोहरा समिति, उन्नीस सौ तिरानवे में बनी। सीधा क्वेश्चन, अपराध और राजनीति की साठगांठ की जांच के लिए कौन सी कमेटी बनी? वोहरा समिति। इंद्रजीत गुप्ता समिति, ये उन्नीस में बनी, सरकार द्वारा चुनाव खर्च वहन करने के लिए गठित, यानी चुनाव खर्चे से संबंधित ये समिति थी। फिर है तनख्वाह समिति, चुनावी कानून और चुनाव से जुड़े प्रश्नों से संबंधित समिति थी, 2010 में बनी। फिर है जेएस वर्मा समिति, आपराधिक कानूनों में संशोधन से संबंधित समिति है, 2013 में बनी। तो ये आपकी प्रमुख छह समितियां हैं, इनके क्रम भी पूछे जाते हैं और कौन किस पर्टिकुलर चीज के लिए बना था वो भी आता है। अंत में हम हमारे अंतिम टॉपिक की बात करेंगे, प्रमुख चुनाव सुधार। क्या-क्या चुनाव सुधार हुए हैं? देखिए, सबसे पहला सुधार प्रमुख तो यही है, वोट देने की उम्र 21 से घटाकर 18 कर दी। कब करी थी? इकसठवें संशोधन के तहत 1988 में और 1989 से इसे लागू किया गया। तो आपको ये डेटा याद करना है। दूसरा जो प्रमुख चुनाव सुधार हुआ वो था ईवीएम का प्रयोग। केरल के परावूर विधानसभा के 50 बूथों पर इसका पहली बार प्रयोग 1982 में किया गया। यानी पहली बार पूरे विधानसभा क्षेत्र में भी नहीं किया गया, उस विधानसभा क्षेत्र के 50 मतदान केंद्र पर केवल ईवीएम का इस्तेमाल हुआ पहली बार 1982 में। कहां? केरल के अंदर। पहली बार पूरे पूरे विधानसभा क्षेत्रों में यह हुआ उन्नीस सौ अट्ठानवे में, जब एमपी की 5 विधानसभा सीटों पर, राजस्थान की 5 और दिल्ली की 6 विधानसभा सीटों पर ईवीएम का प्रयोग किया गया। तो ईवीएम का पहला प्रयोग केरल में विधानसभा के कुछ क्षेत्रों में, विधानसभा के एक पूरी सीट में ईवीएम का पहला प्रयोग 1988 में और उन्नीस सौ अट्ठानवे में, और पूरे राज्य का चुनाव पहली बार ईवीएम से 1999 में हुआ था, गोवा विधानसभा का चुनाव। क्वेश्चन आता है, ईवीएम के माध्यम से सबसे पहले किस पूरे राज्य का चुनाव किया गया? गोवा का। अभी तक कुछ कुछ सीटों में ही इस्तेमाल हो रही थी। लोकसभा का चुनाव पहली बार ईवीएम से 2004 में हुआ और 2009 के बाद लगभग सारे चुनाव ईवीएम से होने लगे। ठीक है, अगला है मतदान फोटो पहचान पत्र की शुरुआत। यह भी एक प्रमुख चुनाव सुधार था। उन्नीस सौ तिरानवे में जो मतदाता फोटो पहचान पत्र है, जो मतदाता पहचान पत्र था, उसमें फोटो को भी जोड़ दिया गया। कब से आने लगे? उन्नीस सौ तिरानवे। बूथ कैप्चरिंग पर चुनाव रद्द करने का प्रावधान, पहले ऐसा प्रावधान नहीं था। उन्नीस सौ उन्नबे में एक प्रावधान बनाया गया कि अगर किसी भी मतदाता केंद्र के अंदर बूथ कैप्चरिंग की कोई खबर आती है, कोई गड़बड़ वहां पर होती है, कोई कब्जा कर लेता है, कोई अपने ही लोगों को वोट डालने देता है, दूसरों को वोट नहीं डालने देता, वो सब बूथ कैप्चरिंग में आता है, तो उसकी वजह से आप चुनाव को, वहां के चुनाव को रद्द कर सकते हैं, ये व्यवस्था करी गई। दूसरा, चुनाव प्रचार की अवधि में कमी करी गई। पहले चुनाव प्रचार के लिए 20 दिन का समय दिया जाता था, अब कितना मिलता है? 2 हफ्ते का, 14 दिन का। क्वेश्चन आता है, नोटा का विकल्प नन ऑफ दी अबव, जो नोटा है इसका विकल्प दिया जाता है और ये दिया गया 2013 से। 2013 में छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, मिजोरम, दिल्ली, राजस्थान, इन सब में इसको लागू किया गया। सिंपल सा आपने वर्ष याद करना है, ठीक है। फिर है वीवीपैट। वीवीपैट कब शुरू हुआ? वीवीपैट का फुल फॉर्म होता है voter verifiable paper audit trail.
2013 में सुप्रीम कोर्ट ने इसे चरणों में शुरू करने का निर्णय दिया था। इसका पहला इस्तेमाल नागालैंड के नौक्सीन विधानसभा क्षेत्र में किया गया 2013 के अंदर। देखिए, वीवीपैट ईवीएम के साथ ही जुड़ी हुई होती है। ईवीएम के साथ एक डिवाइस होता है। जैसे ही आप ईवीएम में कोई बटन दबाते हैं, वीवीपैट में जो बटन आप दबाते हैं उस उम्मीदवार की फोटो, उसकी पार्टी का चिन्ह वहां पर एक पर्ची में दिखाई देता है। इसकी शुरुआत कब से हुई है? इसकी शुरुआत 2013 से हुई है। ठीक है, अगला है ईवीएम और मतपत्रों पर उम्मीदवार की फोटो। फोटो पहचान पत्र तो आ गया उन्नीस सौ तिरानवे से, ईवीएम पर भी जो उम्मीदवार है उसकी फोटो हो, पार्टी का चिन्ह हो, ये सब हुआ 2015 के बाद। 2015 के बाद होने वाले किसी भी चुनाव में ईवीएम और मतपत्रों पर उम्मीदवार की फोटो, उसका नाम, पार्टी का चिन्ह लगा होता है। ठीक है, अगर किसी उम्मीदवार का निधन हो जाता है तो चुनाव रद्द कर दिया जाता था। पहले ये व्यवस्था थी, बाद में इसमें सुधार किया गया कि अब मान्यता प्राप्त दलों को ही ये सुविधा दी जाती है कि अगर उसके किसी उम्मीदवार का निधन हो जाता है तो उनको सात दिन का समय दिया जाता है कि सात दिन के अंदर अंदर आप अपना कोई दूसरा विकल्प हमें बताएं इलेक्शन कमीशन को। ठीक है, तो क्वेश्चन बन जाएगा कथन वाले में कि इनमें से कौन सा कथन सत्य है, और कथन देगा कि यदि चुनाव के दौरान किसी उम्मीदवार की मृत्यु हो जाती है तो क्या चुनाव रद्द होगा? आप कहेंगे नहीं होता। ठीक है, पहले होता था, अब नहीं होगा। और अंत में कोई भी उम्मीदवार दो से ज्यादा सीटों पर चुनाव नहीं लड़ सकता, लोकसभा में या विधानसभा में। पहले ने इसमें कोई डिसाइड नहीं था, लेकिन फिर इसको डिसाइड किया गया अगर आप एक से ज़्यादा सीटों पर लड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल लड़ सकते हैं, लेकिन आप मैक्सिमम दो ही सीटों पर लड़ सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ प्रमुख चुनाव सुधार थे। क्वेश्चन आते हैं ये कब से किया गया, ये कौन सी चीज़ है, कब से करी गई, वो सारी बातों को हमने देखा। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने भारत की दलीय व्यवस्था के बारे में, राजनीतिक दलों की मान्यता के बारे में, उनके गठन को लेकर के, दल परिवर्तन कानून को लेकर के, भारत में निर्वाचन व्यवस्था को लेकर के, चुनाव सुधार संबंधी जो कार्यक्रम है, प्रचार है, उसके बारे के तथ्य, चुनाव से संबंधित समितियां और चुनाव सुधारों को यहाँ पर कवर किया। उम्मीद करता हूं आपको आज का हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें अपने, और वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। इसके साथ ही जो हमारा सेकंड चैनल है ट्रेंडिंग जीके, उस पर मंडे से आपकी लूसेंट की डिटेल क्लासेस आनी शुरू हो जाएंगी टॉपिक वाइज। उस चैनल में हम लूसेंट को एक साथ तीन तरीकों से कवर करेंगे, जिससे आपकी पूरी लूसेंट बहुत अच्छे तरीके से कवर हो जाएगी। लूसेंट को टॉपिक वाइज भी चलाएंगे, serial wise, mix one liner में भी चलेगी और मिक्स एमसीक्यू में भी चलेगी, ताकि आपकी एक ही किताब जो सबसे इंपॉर्टेंट किताब है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जीएस की, वो आपकी बहुत अच्छे से कवर हो जाए। तो अगर आपने उस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसे कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको चैनल का लिंक मिल जाएगा, या आप ट्रेंडिंग जीके भी सर्च कर सकते हैं। Thank you friends.